हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Mango icecream. इसे मैंने बिना क्रीम के ही बनाया, तो फिर आइए चलिए शुरू करते हैं Mango icecream बनाना। इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक लीटर दूध लिया है और इसको हमें तब तक पकाते रहना है जब तक कि ये ढाई सौ ग्राम नहीं रह जाता, मतलब आधे से भी बहुत कम। और इसके लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं दो आम और इनको हम छोटे टुकड़ों में काट के तैयार कर लेंगे। दूध में उबाल आना शुरू हो गई है। ये देखिए दूध आधा हो चुका हमारा रोट के। तो अब आधा दूध हो जाने के बाद में हम इसमें चीनी को ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं पाँच चम्मच चीनी डाल रही हूँ क्योंकि जो मैंने Mango लिए हैं वो ज़्यादा मीठे नहीं हैं। अगर आपके आम मीठे हैं तो आप चार चम्मच चीनी ऐड करें इसमें। और इसको हमें इस तरह से लगातार चलाते हुए पकाना है। चीनी डालने के बाद में हमें इसमें लगातार चलाते रहना है जिससे कि हमारी चीनी नीचे चिपके नहीं और जो साइडों पे किनारों पे मलाई आए उसको भी हमें दूध में डालते रहना है। ये देखिए इस तरह से दूध हमारा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। ये देखिए दूध की लगभग ढाई सौ ग्राम रह गया है, दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए गैस को बंद कर दें और इसको अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। ठंडा होने के बाद में हम इसमें जार में डाल के इसको पीस लेंगे। मैंने आम के टुकड़े डायरेक्ट जार में डाल दिए थे। अब इसको हम दूध को, सारे दूध को जार में डाल देंगे और इसको बिल्कुल पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए इसका बिल्कुल पेस्ट अच्छे से बन के रेडी हो चुका है। कितना क्रीमी पेस्ट बना है इसको। अब हम यहाँ पे मैंने एक कॉफ़ी कप लिए हैं कागज़ वाले, आप चाहे तो इसको कटोरी में भी जमा सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इनको मैंने कप्स में निकाल लिया है इस पेस्ट को और यहाँ पे एक प्लास्टिक का कंटेनर लिया है मैंने। उसके बाद में मैं ये जो सारा बचा हुआ पेस्ट है उसको मैंने इसमें डाल दिया है और अब हम इसको छः से सात घंटे के लिए जमने के लिए छोड़ देंगे। इसको ढक्कन लगा दें। ये मैं इसको फ्रीज़र में रख देती हूँ। उसके बाद में हमने जो कप्स में लिया है उस पर हम एलुमिनियम फॉयल लगा देंगे और बीच में हम एक लकड़ी की स्टिक्स लगा देंगे इसमें। इस तरह से इसको छेद कर लेंगे और स्टिक्स लगा दें जिससे कि हमारी स्टिक्स इधर उधर नहीं जाए और अच्छे से आइसक्रीम हमारी सेट हो जाए। सारे को हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से सभी के कप में हम इस तरह से स्टिक्स को खड़ा कर देंगे। ये सब रेडी हो चुके हैं। अब मैं इनको फ्रिज में रख देती हूँ, फ्रीज़र में रख देती हूँ, सॉरी। ये आइसक्रीम्स हमारी रेडी हो चुकी है। छः से सात घंटे पूरे हो चुके हैं। ये देखिए जो हमारी कंटेनर में थी वो भी कितनी अच्छे से जम चुकी है। और मैं आपको इस कप के आइसक्रीम को भी खोल के दिखा देती हूँ। देखिए फॉइल को हटा देंगे और इसको हम कप को अच्छे से रब कर लेंगे जिससे कि हमारी आइसक्रीम अच्छे से निकल जाए। और चाहे तो आप इसको कप को फाड़ भी सकते हैं। ये देखिए कितनी शानदार आइसक्रीम बनके हमारी रेडी हो चुकी है। और इसका जो फ्लेवर आएगा वो क्रीम वाली आइसक्रीम से भी बहुत टेस्टी आएगा। और अगर आप इस तरह से रब करके नहीं निकालते तो आप एक चक्कू की सहायता से भी आप इसको इस तरह से साइड से काट के भी उसको निकाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, और इसको इस तरह से निकाल लें। ये देखिए इस तरह से भी ये आसानी से निकल के तैयार हो जाती है। अगर आपको मेरी आइसक्रीम की रेसिपी पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।